ये कहानी एक सम्मोहक लड़के के जीवन के बारे में है, जो अपनी शक्ति को समझने और नियंत्रित करने के लिए संघर्ष करता है। ये कहानी हमें सिखाती है कि शक्ति का दुरुपयोग विनाशकारी हो सकता है, जबकि इसका सही उपयोग समाज में सकारात्मक बदलाव ला सकता है। वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना न भूलें। अमन, एक सत्रह वर्षीय लड़का, अपनी जिंदगी में कुछ अजीब घटनाओं का अनुभव कर रहा था। वह अक्सर लोगों को अपनी आंखों में देखकर उन्हें अपनी इच्छानुसार कार्य करने के लिए प्रेरित कर सकता था। शुरुआत में उसने इसे अपनी कल्पना समझा, लेकिन धीरे धीरे उसे एहसास हुआ कि उसके पास एक अद्भुत शक्ति है, सम्मोहन की शक्ति। एक दिन अमन को एक रहस्यमय अजनबी ने मिलने का बुलावा भेजा। अजनबी ने बताया कि वह अमन की शक्ति के बारे में जानता है और उसे इसे सही ढंग से इस्तेमाल करना सिखाना चाहता है। अमन अपनी शक्ति को समझने और नियंत्रित करने के लिए उत्सुक अजनबी के साथ जाने का फैसला करता है। अजनबी, जिसका नाम रवि था, उसने अमन को सम्मोहन की कला सिखाना शुरू किया। रवि ने बताया कि सम्मोहन एक ऐसी शक्ति है जिसके द्वारा किसी व्यक्ति के मन को नियंत्रित किया जा सकता है। रवि ने अमन को सिखाया कि कैसे लोगों को शांत करना है, उनकी इच्छाओं को समझना है और उन्हें अपनी इच्छानुसार कार्य करने के लिए प्रेरित करना है। धीरे धीरे अमन रवि के प्रशिक्षण में कुशल हो गया। रवि ने अमन को सिखाया कि कैसे अपनी शक्ति का उपयोग करके दूसरों से जानकारी प्राप्त कर सकता है, उन्हें अपनी इच्छानुसार कार्य करने के लिए प्रेरित कर सकता है और यहाँ तक कि उन्हें भूल भी सकता है। अमन अपनी शक्ति से प्रभावित इसका दुरुपयोग करने लगा। उसने अपनी शक्ति का उपयोग करके लोगों को धोखा देने, परीक्षाओं में धोखा देने और यहाँ तक कि अपराध करने के लिए भी किया। एक दिन अमन ने अपनी शक्ति का गलत इस्तेमाल करते हुए एक गंभीर अपराध कर दिया। इस घटना ने उसे झकझोर दिया और उसे अपनी गलतियों का एहसास हुआ। अमन ने रवि से माफी मांगी और अपनी शक्ति का सही उपयोग करने का वादा किया। रवि अमन के पश्चाताप से प्रभावित उसे फिर से प्रशिक्षित करने के लिए सहमत हुआ। रवि ने अमन को सिखाया कि कैसे अपनी शक्ति का उपयोग करके लोगों की मदद कर सकता है। अमन ने अपनी शक्ति का उपयोग करके लोगों को नशे की लत से छुटकारा पाने, दर्द से राहत पाने और यहाँ तक कि अपराधों को रोकने में मदद करने के लिए किया। अमन ने अपनी शक्ति का उपयोग करके लोगों के जीवन में सकारात्मक बदलाव लाना शुरू कर दिया। धीरे धीरे अमन एक नायक के रूप में जाना जाने लगा। लोगों ने उसकी शक्ति और उसके अच्छे कार्यों के बारे में जानना शुरू कर दिया। अमन ने अपनी शक्ति का उपयोग करके समाज में सकारात्मक बदलाव लाने का वादा किया।